गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम तरंग Hindi पाठमाला कक्षा सात का पाठ चार, हार की जीत पढ़ेंगे। यह कहानी है जिसके लेखक श्री सुदर्शन जी हैं। इस कहानी में लेखक ने एक भयंकर डाकू के हृदय परिवर्तन की घटना को प्रस्तुत किया है। तो चलिए इस कहानी को संक्षिप्त में पढ़ते हैं। एक गाँव में छोटे से मंदिर में एक संत रहते थे। उनका नाम बाबा भारती था। उनके पास एक घोड़ा था, जिसका नाम सुल्तान था। वे उसे बहुत प्यार करते थे और उसके बिना रह नहीं सकते थे। उस इलाके में खड़क सिंह नाम का एक डाकू रहता था। उसने लोगों से सुल्तान की प्रशंसा सुनी और उसे देखने के लिए बाबा भारती के पास आया। उसे वह घोड़ा बहुत अच्छा लगा। उसने जाते समय बाबा भारती से कहा कि वह उस घोड़े को उसके पास नहीं रहने देगा। बाबा भारती इस धमकी से डर गए और कई महीनों तक रात को अस्तबल में घोड़े की रखवाली करते रहे। एक दिन जब वे सुल्तान पर बैठकर घूमने जा रहे थे, तभी एक आदमी, गरीब आदमी ने उन्हें आवाज़ दी। वह अपाहिज था। उसने बाबा भारती से विनती करी कि वे उसे अपने घोड़े पर बैठाकर दूसरे गाँव तक पहुँचा दें। बाबा भारती ने उसे घोड़े पर सवार कर दिया और स्वयं लगाम पकड़कर चलने लगे। सहसा उनके हाथ से लगाम छूट गई और उन्होंने देखा कि वह आदमी घोड़े को तेज़ी से भगाए ले जा रहा है। उनके मुख से चीख निकल पड़ी। वह आदमी खड़क सिंह था। उन्होंने कुछ सोचकर खड़क सिंह को आवाज़ दी और रुकने को कहा। उन्होंने उससे कहा कि अब वह घोड़ा उसका है और वे उससे, उसे वापस करने के लिए नहीं कहेंगे, लेकिन उनकी एक प्रार्थना है जिसे वो अस्वीकार नहीं करना चाहिए। उन्होंने उससे कहा कि उस घटना के बारे में वह किसी को ना बताएँ। उस उनका विचार था कि यदि लोगों को इसके बारे में पता चलेगा तो वे दीन दुखियों पर विश्वास नहीं करेंगे। ये बात खड़क सिंह के मन को छू गई। वह बाबा भारती के ऊँचे विचारों को देखकर आश्चर्यचकित रह गए। वह उस घोड़े को इतना प्यार करते थे कि उसके बिना जी नहीं सकते थे, लेकिन उस समय उन्होंने अपने दुख की चिंता नहीं की, बल्कि वे दीन दुखियों के बारे में सोच रहे थे। इससे खड़क सिंह का हृदय परिवर्तन हुआ और वह रात के समय वह सुल्तान को वापस अस्तबल में छोड़ गया। सुबह बाबा भारती उसे अस्तबल में देखकर अचंभित हुए। वे उसे गले से लगाकर इस प्रकार रोए जैसे एक पिता अपने बिछड़े हुए पुत्र से मिलकर रोता है। उन्हें यह संतोष हुआ कि अब कोई दीन दुखियों से मुँह नहीं मोड़ेगा। तो बच्चों, आपको यह कहानी पसंद आई? इस कहानी का उद्देश्य यह बताना है कि यदि स्वार्थ की चिंता ना करके परहित या मानव कल्याण के भाव से आचरण किया जाए तो दुष्ट व्यक्ति में भी मानवता की भावना उत्पन्न हो सकती है, जिस प्रकार डाकू खड़क सिंह का हृदय परिवर्तन हुआ। Thank you.